पिछले तीन दिवस से अनेक बरीष्ट महानुभाव आदर्णिय सदस्यों ने अपने विचार व्यक्त किये हैं करीब सभी के विचार मुत्तक विस्तार से पहुँचे भी है याने स्वायम भी कुछ भाष्वन सुने भी है आदर्णिय अद्धिक जी देश की जन्ता ने हमारी सरकार के प्रति बार बार जो विच्वास जताया है मैं आज देश के कोटी कोटी नागरितों का आभार व्यक्त करने के लिए उपस्ते दुआ हुआ हुँआ और अद्धिक जी कहते हैं भगवान बहुत दयालू है और भगवान की मर्जी होती है कि वो किसी ने किसी के माध्यम से अपनी इच्छा की पूर्ति करता है किसी ने किसी वो माध्यम बनाता है मैं इसे भगवान का आशिरवाद मानता हूँ कि इस्वर ने विपस को सुझाया और वो प्रस्थाव लेकर आए 2018 में भी ये इस्वर का ही आदेश था जब विपस के मेरे साथी अविश्वास प्रस्थाव लेकर के आए थे उस समय भी मैंने कहा था कि अविश्वास प्रस्थाव हमारी सरकार का फ्लोर टेश्ट नहीं है मैंने उस दिन कहा था बलकि ये उनीका फ्लोर टेश्थ है ये मैंने उस दिन भी कहा था और हुआ भी वही जब मतदान हुआ तो विक्पक्ष के पास जितने वोड थे उतने वोड भी वो जमान नहीं कर पाहे थे और इतना ही नहीं जब हम सब जनता के पास गए तो जनता ने भी पूरी ताकत के साथ इनके लिए नो कांफिडन्स गोशित कर दिया और चुनाओं में एंडिये को भी ज़्यादा सिटे मिली और भाजपा को भी ज़्यादा सिटे मिली यानि एक तरह से विपक्ष का अविश्वास प्रस्ताव हमारे लिए शूब होता है और मैं आज देख रहा हूँ कि आपने तै कर लिया है कि एंडिये और बीजेपी दोहजार चोबिस के चुनाओं में पूराने सारे रेकॉर्ड तोड़ करके भव्य विजये के साथ जनता के आशिरवात से वापिस आएंगे आदनी अद्धक जी विपक्ष के प्रस्ताव पर यहां तीन दिनों से अलग लग विश्व पर काफी चर्चा हुई है अच्छा होता कि सत्र की सुरुवात के बाद से ही विपक्ष ने गंबीरता के साथ सदन की कारवाई में हिस्सा लिया होता बीते दिनों इसी सदन्य और हमारे दोनों सदन्य जनविश्वास बिल मेडियेशन बिल, डेंटल कमिशन बिल, आदिवासियों के लिए जुड़े हुए बिल, डिजिटल डाटा प्रोटेक्शन बिल, नेशनल रिसर्क वादूशन बिल, कोस्टनल एक्वा कल्चर से जुड़ा बिल, ऐसे कई महत्वपूर बिल यहां पारिती है और यह ऐसे बिल थे, जो हमारे फिशर्माइन के हग के लिए थे, और उसका सबसे ज्यादा लाब केरल को होना था, और केरियत के शांसरदों से ज्यादा प्यक्षा थी, कुछ ऐसे बिल पर तो अच्छे ढंग से हिस्सा लेते, लेकिन राजनीती उनको हावी हो चुकी है, को उनको फिशर्मेन की जिन्ता नहीं है, यहाँ नेशनल डिसर्ट फांडेशन के बिल था, देश की युवाश शक्ति के आशा अकांशाओं के लिए एक नई दिशा देने वाला बिल था, हिंदुस्तान को एक साइंस पावर के रुप में भारत कैसे उभरे, वैसे एक दिर्ग दर्ष्टि के साथ सोचा गया था, उससे भी आपका इतराज, डिटी चर्ण डाटा प्रोटेक्शन बिल, ये बिल अपने आप में, देश के युवाशों के जजबे में जिस बात आज प्रमुक्सता से है, उससे जुड़ा हुआ था, आने वाला समय टेक्नलोलोजी ड्रीवन है, आज डाटा को एक प्रकार से सेकंड ओईल के रूप में, सेकंड गोल्ड के रूप में माना जाता है, उस पर कितरी गंभीर चर्चा की ज़रोत थी, लेकिन राजनीती आपके लिए प्राफ्मिक्ता थी, कई ऐसे भी थे, जो गाउं के लिए, गरीब के लिए, दलीद के लिए, पिछड़ों के लिए, आदिवास्तिक के लिए, उनके कल्यान की चर्चा कल्या के लिए थे, उनके भविश्च के साथ जुड़े हुए थे, लेकिन इसमें, इन्हें कोई रूची नहीं है, देश की जनता ने, जिस काम के लिए उनको यहां भेजा है, उस जनता का भी विश्वास गात किया गया है, विपक्ष के कुछ दलों के लिए, उनके आत्रन्स, उनके भेवार से, उन्होंने सिद्ध कर दिया है, कि देश से ज़्यादा उनके लिए दल है, देश से बड़ा दल है, देश से पहले प्राथ्विक्ता दल है, मैं समझता हूँ, आपको गरीब के भूख की चिंता नहीं है, सत्ता की भूख यही आपके दिमाग पे सबार है, आपको देश के युवाओं के भविश्य की परवा नहीं है, आपको अपने राजनीतित भविश्य की चिंता है, और मानिय अद्धक जी, आप जूटे एक दिन सदद चलने भी दिया, किस काम के लिए है? आप जूटे, तो अविश्वास परस्ताओं कर जूटे, और अपने कटर ब्रश्ट साथी उनकी शर्थ पर मजबूर हो करके, और इस अविश्वास पर प्रस्ताओं पर भी, आपने कैसी चर्था की? और तो मैं तो देख रहा हूँ, सोशल मेडिया में आपके दरबारी भी बहुत दूखी है। यह हाल है आपका? और देख जी देखे मज़ा इस निवेट का, कि फिल्डिंग विपक्ष ने और्गनाइज की, लेकिन चोके छके यहीं से लगे। और विपक्ष नो कॉन्फिटन्स मोशन पे नो बॉल नो बल पर ही करता आगे चलता जा रहा है। इधर से सेंचुरी हो रहे हैं, उधर से नो बॉल हो रहा है। अद्धिक जी, मैं हमारे विपक्ष के साथियों से यही कहूंगा, आप तैयर ही करकी क्यों नहीं आते जी, तोड़ी महनत कीजिए। और मैंने पांच साल दिया आपको महनत के निकलिया। 18 में कहा था कि 23 में आप आना जुरूर आना। पांच साल भी नहीं कर भाए आपको। क्या हाल है आप लोग होता है। क्या आप दारीद्र है। क्या है। आप आदेने अद्रक जी। विपक्ष्किया ये हमारे साथियों को दिखास की छपास की। कि बहुत इच्छा रहती हो पर स्वाब हल्ग है। लेकिन आप ये मत भूलिए कि देश भी आपको देख रहा है। आप एक एक शब्द को देश गौर से सुन रहा है। लेकिन हर बार देश को आपने निराशा के सिवाए कुछ नहीं किया। और विपक्ष के रवये पर भी कहूंगा। जीन के जीन के खुद के वही खाते बिगड़े हुए हैं। जीन के वही काते खुद के बिगड़े हुए हैं। वो भी हमसे हमारा हिसाब लिये फिरते हैं। मानिय अध्यक जी इस अविश्वास प्रताव में है। कुछ चीचों के ऐसी विचीतर नजर आई। चुनक पहले कभी सुना है ने देखा है ने कभी कल्पना की है। सबसे बड़े विपक्षी दल के नेता को बोलने की सुची में नामी नहीं था। और पिछले उधान देखिया। 1999 में वाजपाई सरकार के खिलाब अभिस्वास प्रताव आया। सरत पवार साब उस समय नेतरुत्व कर रहे थे। उन्होंने डिबेड का नेतरुत्व किया। 2003 में अटल जी की सरकार थी। सोनिया जी विपक्ष की नेता थी। उन्होंने लीड ली। उन्होंने विस्तार से अविश्वास प्रताव रखा। कि दोजार अठारा में खड़गे जी थे वीपस्के नेता उन्होंने प्रमिनेटली विशे को आगे बढ़ाया लेकिन इस बार अधिर बाबू को क्या फाल हो गया उनकी पार्टी ने उन्हें बोलने का मोका नहीं दिया ये तो कल अमीद भाई ने बहुत बहुत जिम्मेवार के साथ कहां कि भाई अच्छा नहीं लग रहा है और आपकी उदारता थी कि उनका समय समाप्त हो गया था तो भी आपने उनको आज मोका दिया लेकिन गुड का गोबर कैसे करना उसमें यह माहीर है कि मैं नहीं जानता हूँ कि आखिर आपकी मजबूरी क्या है क्यों अधीर बाबू को दर किनारे कर दिया गया पता नहीं कलकत्तर से कोई फोन आया हो और कॉंग्रेज बार-बार कॉंग्रेज बार-बार उनका अपमान करती है कभी चुनाओं के नाम पर उन्हें अस्थाई रूप से फ्लोर लीडर से हटा देते हैं बिट्टु जी हम अधीर बाबू के फती अपने पूरी संवेधना व्यक्त करते हैं अधेज जी जड़ा जोर जा हस लिजी ए अधेज अध्यक जी किसी भी देश के जीवन में इतिहास में एक समय ऐसा आता है जब वो पुरानी बंदिसों को तोड़ करके एक नई उर्जा के साथ नई उमंक के साथ नई सपनों के साथ नई संकल्प के साथ आगे बढ़ने के लिए कदम उठा लेता है 21 सदी का ये कालखन और मैं बड़ी गंबीरता से इस पवित्र लोगतंतर के मंदीर में बोल रहा हूं और लंबे अनुभव के बाद बोल रहा हूं कि ये कालखन सदी का ये वो कालखन है जो भारत के लिए हर सपने सिद्ध करने का अउसर हमारे चरण के और हम सब आइसे टाइम पिरिएड में चाए हम है चाए आप है देश के कोटी कोटी जन है ये टाइम पिरिएड बहुत एहम है बड़ा महत्व्कूम है बलत लजयों विस्व में और मैं शब्दों को भी बड़े विस्वात से कहना चाहता हूं कि ये कालखंड जो घड़ेगा उसका प्रभाव इस देश पर आने वाले एक हजार साल तक रहने वाला एक सो चालिस करोर देश वाच्यों का पुर्षार्थ इस कालखंड में अपने पराक्रम से अपने पुर्षार्थ से अपनी शक्ति से अपने सावर्थ से जो करेगा वो आने वाले एक हजार साल की मजबूत नीव रखने वाला है और इसलिए इस कालखंड में हम सबका बहुत बड़ा दाईत्वा है बहुत बड़ी जिम्बवारी है और ऐसे समय हम सबका एक ही फोकस होना चाहिए देश का विकास देश के लोगों के सपनों को पुरा करने का संकल्प और संकल्प को सिद्धी तक ले जाने के लिए जी जान से जुड़ जाना यहीं समय की मांग है एक सो चालीस करोर देश्वासी इन भारतिय समधाय की सामोहिक ताकत हमें उस उन्चाई पर पहुँचा सकती है हमारे देश की युवा पीड़ी का सामर्त है आज विश्वन ने उनका लोहा माना हुआ है हम उन पर भरोसा करें यह हमारे युवा पीड़ी भी जो सपने देख रही है वो सपनों को संकल्प के साथ सिध्धी तक पहुँचाने का सामर्त रखती है और इसलिए मान्यद्दक जी दोहजार चौदा में तीस साल के बाद देश की जन्ता ने पुर्ण भहुमत की सरकार बनाई है और दोहजार उन्नीस में भी उस ट्रैक रेकोर्ड को देख करके उनके सपनों को संजोने का सामर्त कहां है उनके संकल्पों को सिद्ध करने की ताकत कहां पड़ी है और देश भली भांती पहचान गया और इसलिए दोहजार उन्नीस में फिर एक बार हम सब को सेवा करने का मोका दिया और अधिक मजबूती के साथ दिया अधनिय दग जी किस सदन में बैटे हुए प्रत्य व्यक्ति की जिम्मेदारी है कि वो भारत के युवाओं के सपनों को उनकी महत्वक आक्षाओं को उनकी आसा आपक्षा के मताविक वो जो काम करना चाहता है उसके हां लिए हम अवसर दे सरकार में रहते हुए हमने भी इस दाइत्व को निभाने का भरपूर प्रयास किया है हमने भारत के युवाओं को गोटालों से रहित सरकार दी है हमने भारत के युवाओं को आज के हमारे प्रोफेशनल्स को खुले आसान में आसमान में उड़ने के लिए हौंसला दिया है हमने दुनिया में भारत की बिगड़ी हुई साख उसको भी संभाला है और उसे फिर एक बार नई उचाईयों पर ले गए है अभी भी कुछ लोग कोशिश करना है कि दुनिया में हमारी साख को दांग लग जाए लेकिन दुनिया अब देश को जान चुकी है है कि दुनिया के भविष्व में भारत किस प्रकार से योगदान दे सकता है इस विश्व का विश्वाग बढ़ता चला जा रहा है और इस दौरां है हमारे विपक्ष के साथियों ने क्या किया जब इतनी सानुकल बातावर है चारों तरफ संभावना ही संभावना है इन्होंने अब विश्वास के प्रस्ताव की आडवें जनता के आत्म विश्वास को तोड़ने की दिफल कोशिश किया है आज भारत की युवां रिकॉर्ड संख्या में नए स्टार्ट अप लेकर के दुनिया को चकीत कर रहे हैं आज भारत में रिकॉर्ड विदेशी निवेश आ रहा है आज भारत का एक्पॉर्ड नई बुलंदी को चू रहा है आज भारत की कोई भी अच्छी बात यह सुन नहीं सकते यही उनकी अवस्था है आज गरीब के दिल में अपने सपने पूरा करने का भरोसा पैदा हुआ आज देश में आज देश में गरीबी तेजी से घट रही है नीती आयोग के रिपोर्ड के अनुसार पिछले पांच साल में साड़े तेरा करोड लोग गरीबी से बहार आए आज देश में अपने वर्किंग पेपर में लिखता है कि भारत ने अतीगरीबी को करीब करीब खत्म कर दिया है आएमेप ने भारत के डीबीटी के और और दूसरे हमारे सोचल वैलफेर स्कीम के लिए आएमेप ने इसे कहा है यह लॉजिस्टिकल मार्वल है आदनिय दिग जी डबल्यू आचों ने कहा है आदनिय दिग जी वर्ल हेल्स और नाइजेशन ने कहा है कि जल जिवन मीशन्स के जरिये भारत में चार लाख लोगों की जान बच रही है यह चार लाख कौन है कि मेरे गरी पीडी सोशित बंचित परिवारों के मेरे स्वजन है हमारे परिवार के निचले तपके में जिन्द की गुजारने के लिए जो मजबूर हुए उनके जन्हें ऐसे चार लाख लोगों की जान बचले की बात डब्लू एचो कह रहा है मानिय अद्रिक जी डब्लू एचो स्वच्छ भारत अभ्यान का एनारीसिस करके के कहता है कि स्वच्छ भारत अभ्यान से तीन लाख लोगों को मरने से बचाया गया भारत स्वच्छ होता है तिन लाख लोगों की जिनकी बत्तित तिन लाख है कौन वही जुगी जोपड़ी में जिनकी जीने के लिए जो मजबूर है जीन के लिए अनेक कठिनाईयों से गुजारा करना पड़ता है मेरे गरीब परिवार के लोग है शेहरों की बस्तियों में गुजारा करने वाले लोग गाउं में जीने वाले लोग है और बंचित तपके के लोग है जिनकी जान बची है युनिसेप ने क्या कहा है युनिसेप ने कहा है कि स्वच्च भारत भ्यान के कारण हर साल गरीबों के पचास हजार रूपी बच रहे हैं ये लेकिन भारत की इन उपलब्दियों से भारत की इन उपलब्दियों से कॉंग्रेस समेथ विपश के कुछ लोग दलों को अविस्वास है जो सच्चाई दुनिया दूर से देख रही हैं ये लोग यहां रहते हैं दिखती नहीं है आधनिया देख जी अविस्वास और गमंड इनकी रगों में रस्बस गया है वे जनता के विस्वास को कभी देख नहीं पाते हैं अब ये जो शुतुर मुर्ग एप्रोच है इसके लिए तो देश क्या कर सकता है आधनिया देख जी जो पुरानी सोच वाले लोग रहते हैं बहुत सोच से सहमत नहीं लेकिन वो कहते हैं कि देखों भाई जब कुछ सुब होता है कुछ मंगल होता है घर में भी कोई अच्छा होता है बच्चे भी कोई अच्छे कपड़े पहनता है जरा साथ शुत्रा होता है तो काला टिला ठीका लगा देते हैं आज देश का जो मंगल हो रहा है चारों तरफ देश की जो चारों तरफ वहवाई हो रही है देश का जो जैजे कार हो रहा है तो मैं आपका धन्यवाद करता हूँ कि काले टीके के रूप में काले कपड़े में अनिकर के सदन में आकर के आपने इस मंगल को भी सुरुचित करने का काम किया है इसके लिए भी मैं आपका नवाज करता हूँ आदनिय अद्रिक जी पिछले तीन दिन से भी हमारे विपक्ष के साथियों ने जी भर के दिक्षनेरी खोल खोल करके जीतने अपशब्द मिलते हैं ले आए जीतने अपशब्दों का उप्योग कर सकते हैं भरपूर पता नहीं कहां कहां सा ले आते लेगन अच्छा है थोड़ा मन का गुवार उनका निकल गया होगा थोड़ा मन हलका हुआ होगा इतने अपशब्द बोल लिए हैं तो और बैस होते हैं लोग मुझे दिन रात कोशते रहते हैं उनकी ये फित्रब है और उनके लिए तो सबसे प्रिया नारा क्या है मोदी तेरी कब्रखु देगी मोदी तेरी कब्रखु देगी ये इनकी पसंदिदा नारा है लेकिन मेरे लिए मेरे लिए इनकी गालिया ये अपशब्द ये अलोगतांत्रिक भाशा मैं उसका भी टॉनिक बना देखा हूँ और ये ऐसा क्यों करते हैं और ये क्यों होता है आज मैं सदन में कुछ सिक्रेट बताना चाहता हूँ मैरा पक्का मिश्वास हो गया है कि विपस्के लोगों को एक सिक्रेट बरदान मिला हुआ है और बरदान ये कि ये लोग जिसका बुरा चाहेंगे उसका बगाई ही होगा एक उधारन तो आप देखिये मौजूद है 20 साल हो गए क्या कुछ नहीं हुआ क्या कुछ नहीं किया गया लेकिन भला ही होता गया तो आपको बड़ा सिक्रेट बरदान है जी और मैं तीन उधारन से ये सिक्रेट बरदान को सिद्ध कर सकता हूँ आपको जान होगा किन लोगों ने कहा था बैंकिंग सेक्टर की रिए बैंकिंग सेक्टर दूप जाएगा बैंकिंग सेक्टर तबाह हो जाएगा देश खतम हो जाएगा देश परबाद हो जाएगा नजाने क्या क्या कहा था और बड़े-बड़े विद्वानों को विदेशों से ले आते थे, उनसे कहलवाते थे, ताकि उनकी बात कोई ना मारे तो जाएद उनकी वाल ले हमारे बैंकों की सहत को ले करके भांती-भांती की निराशा, अप्वा खलाने का काम, इन्होंने पुर्जोष किया, और जब इन्होंने बुरा चाहा बैंकों का, तो हुआ क्या है, हमारी पब्लिक सेक्टर बैंक्स, नेट प्रॉफिट दो गुने से ज़्यादा हो गए इन लोगों ने फैन होन बैंकिंग गोटाले की बात, इसके कारण देश को NPA के गंबीर संकेट में डुबो दिया था, बीते दिनों की बात हो रही है, लेकिन आज जो नोंने NPA का अंबर लगा के गए थे, उसको भी पार करकरके आँ एक नई ताकत के साथ निकल चुके हैं। और आज सुमें निर्वला जी ने पिस्तार से बताया है कि कितना प्रॉफिल्ट हुआ है। दूसरा उदाहरान हमारे डिभेंस के हेलिकॉप्टर बना लिए वाली सरकारी कमपनी हेल ये हेल को लेकर के कितनी भली बुरी बाते इनोंने करी थी। क्या कुछ नहीं कहा गया था है हेल के लिए और इसका दुनिया पर बहुत मुक्षान करने वाली भात्षा का प्रोग किया गया था। और हेल तुझा हो गया है। हेल कि खतम हो गया है। बारती डिफेंज इंड़स्ट्री खतम हो चुकी है। ऐसा नजाने क्या क्या कहा गया आता है CHL के लिए इतना ही नहीं जैसे आजकल खेतों में जाकर के वीडियो उता है मालूम है ना खेतों में जाकर के वीडियो उता है है वैसा ही उस समय है एक चे एल फैक्टरी के दरवाजे पर मंदिरों की सभा करके वीडियो सूट करवाया गया था और वहां के कामगारों को भड़काया गया था अब तुम्हारा कोई भविश नहीं है तुम्हारे बच्चे मरेंगे प्यूके मरेंगे एस एल डूब रहा है देश की इतनी महत्रपण इंस्ट्रिटूट को इतना बुरा चाहा इतना बुरा चाहा इतना बुरा कहा वो सिक्रेट आज एचेल सभलता की नई बलंदियों को छूरा है है एचेल ने अपना हाइस्ट एवर यू एवर एवर हाइस्ट रेवन्यू रजिस्टर किया है इनके जी भरकर के गंबीर आरों के बावजुद भी वहां के कामदारों को वहां के करमचारियों को उकसाने की बरपुर कोसिस के बावजुद भी आज एचेल देश की आन बान शान बनके उठरा हूँ आदरियत बेची जिसका आप बुरा चाहते हैं वो कैसे आगे बढ़ता है मैं तीसरा उदान देता हूँ आप जानते हैं LIC के लिए क्या का कहा गया था LIC पर बाद हो गई गरीबों के पैसे डूब रहे हैं गरीब कहा जाएगा बेचाने ने बड़ी मेहनत से LIC में पैसा डाला है क्या कहें जितने उनकी कलपना शक्ती जितने उनके दर्बारियों ने कागेट पकड़ा दिये थे सारे बोल लेते थे हूँ सारे बोल लेते थे लिक्ना आज LIC लगातार मजबूत हो रही है शेर मार्केट में रुची रखने वाले को भी ये गरु मंत्र है कि जो सरकारी कंपनियों को ये लोग गाली देना आप उसमें दाव लगा दी गिये था अब अच्छा ही हो लिए आधानियर देखिए ये लोग देश की जिन संस्ताओं की मृत्ति की गोशना करते हैं उन संस्ताओं का भाग्य चमक जाता है और मुझे विश्वास है कि ये जैसे देश को कोस्ते हैं लोग दंतर को कोस्ते हैं मेरा पक्का विश्वास है देश भी मजबूत होने वाला है लोग दंतर भी मजबूत होने वाला है और हम तो होने ही वाले है यह वो लोग है जिने देश के सामर्थ पर विस्वात नहीं है इन लोगों को देश के परिश्रम पर विस्वात नहीं है कुछ दिन पहले मैंने कहा था कि हमारी सरकार के अगले टम में तीसरे टम में भारत दुनिया की तीसरी टॉप अर्थ वबस्ता बनेता है आदनिया देख जी आदनिया देख जी अब देश के भविश्य पर थोड़ा सा भी भरोसा होता जब हम यह क्लेम करते हैं कि हम आने वाले पांच साल में तीसरे टम में हम देश की एकोनमी को तीसरे पर लाएंगे तो जिम्मेबार विपक्ष क्या करता है वो सवाल पूशता है सवाल पूशता है अच्छा बेबताओ मिर्मुलाजी बताओ कैसे करने वाले हो अजा मोदी जी बताओ कैसे करने वाले हो आपका रोड मैप बताओ ऐसा करते है अब ये भी मुझे सिखाना पड़ रहा है लेकिन या या वो कुछ सुजाव दे सकते थे ये कुछ सुजाव दे सकते थे या फिर कहते हम चुनाओं में जन्ता के भी जा करके बताएंगे कि ये तीसरे की बात करते हैं हम तो एक नंबर पर लेके आएंगे और ऐसे ऐसे लेके कुछ तो करते हैं लेकिन हमारे विपश्की तरासदी ये है और उनके राज निसिक विमर्ष्ट पर गोर कीजिए कॉन्ग्रेस के लोग क्या कह रहें अब देखिये कितना कलपना दारी तरह हैं कि इतने सालों तक सत्ता में रहने के बाद भी क्या अनुभवता हीन बाते सुनने को मिल रही है जी क्या कहते हैं यह कहते हैं इसकी लख्ष कि अपने आप होने वाला है कि वह कहते हैं बिना कुछ किये तीसरे पहुंच जाएंगे कि और कॉंग्रेस की माने अगर सब कुछ अपने आप हो जाने वाला है इसका मतलब है कॉंग्रेस के पांस न नीती है न नियत है न बीजन है न वैश्विक अर्थ बवस्ता की समझ है और नहीं भारत के अर्थ जगत के ताकत का पता है और इसलिए सोये सोये कब हो जाएगा यही एक आदिन एक जिग जी यह वज़े हैं कि कॉंग्रेस के शांसन में भारत गरीबी और गरीबी को बढ़ाता गया 1991 में देश कंगाल होने की स्थिति में था कॉंग्रेस के सांसन कान में आर्थ ववस्ता दुनिया के क्रम में दस ग्यारा बारा इसके बीच में जोले खाती थी जुलती रही थी लेकिन 2014 के बार भारत ने टॉप पांच में अपनी जगह बना लिए कॉंग्रेस के लोगों को लगता होगा कि इसको जादू से लकड़ी से हुआ है लेकिन मैं आज सदर को बताना चाहता हूं मानियत देखिश्वी रिफॉर्म पर्फॉर्म एंड ट्रांस्फॉर्म एक निश्चित आयोजन प्लानिंग और कठोर परिश्रम परिश्रम की पराकाष्ठा और इसी की वज़े से आज देश इस मुकाम पर पहुंचा है और यह प्लानिंग और परिश्रम की नरंतरता बनी रहेगी आवश्रक्त आनुसार उसमें नए रिफॉर्म होंगे और पर्फॉर्मंस के लिए पूरी तरह ताकत को लगाया जाएगा और परणाम यह होगी कि हम तीसरे नंबर पर पहुंचके रहेंगे अधनिय दग्जी देश का विश्वास मैं शब्दों में भी प्रगड करना चाहतूं और देश का विश्वास है कि दो हजार अठाइस में आप जब अविश्वास प्रस्ताव लेके आएंगे तब यह देश पहले तीन में होगा यह देश का विश्वास अधनिय देख जी हमारे विपश्व के मित्रों के फित्रत में ही अविश्वास भरा पड़ा है हमने लाल के लिए से स्वच्छ भारत अभियान किया लेकिन उन्होंने हमेशा अविश्वास जिताया कैसे हो सकता है तो गांदी जी भी आके गए करके कहके गए क्या हुआ अविश्वास से भरही वह इनकी सोच है हमने मा बेटी को खुले में सोच से मुक्ता करने के लिए उस मजबूरी से मुक्ता होने के लिए सोचाले जैसी जरुत पर जोड़ दिया हमने जब जंदन खाते खोलने की बात की तब भी यही बात निराशा की क्या होता है जंदन खाता उनके हाथ में पैसे कहा है उनका जेब में क्या पढ़ा है क्या लेके आएंगे क्या करेंगे हमने योग की बात की हमने आयुरुवेद की बात की हमने उसको बढ़ावा देनी की बात की तो उसका भी मखोल उड़ाया गया हमने स्टार्ट अप इंडिया की चर्चा की तो उन्होंने उसके लिए भी निराशा भैलाई स्टार्ट अप तो कुछ हो ही नहीं सकता है हमने ड कि हिंदु सान के लोग कहा से डिशिक्ला करें गे हाँ है आज डिशिकल इंडिया बेस कि हमने में कि इंडिया के बात कही जहां किये वहां डेऊंडेंडіा का मता कुड़ाया जहां कुड़ायं कि हमाध्र वब लाग़ लाजटनिया द्जिक शेल कॉंग्रेस पार्टी और उनके दोस्तों का इत्यास रहा है कि उन्हें भारत पर बारत के सामर्थ पर कभी भी बरोसा नहीं रहा है और यह विश्वास किस पर करते थे मैं जरा आज सदन को याद दिलाना चाहता हूं पाकिस्तान सीमा पर हमले करता था हमारे हां आए दिल आतंकवादी भेचा जाता था और उसके बाद पाकिस्तान हाथ उपर करके मुकर जाता था भाग जाता था बोले हमारी तो कोई जिम्मा लेने को तयार नहीं होता था और इनका पाकिस्तान से ऐसा प्रेम था वो तुरंट पाकिस्तान की बातों पर विश्वास कर लेते हैं पाकिस्तान कहता था कि आगत्वन की हमले होते रहेंगे और बात्चीत भी होती रहेगी इन्हें यहां तक कहते हैं पाकिस्तान कह रहा है तो सही कहता होगा यह इनकी सोच रही है कश्मीर आतंगवाद की आग में दिन रात सुलग रहा था जलता था लेकिन कॉंग्रेस सरकार का खाम कश्मीर के आम नागरिकों पर विश्वास नहीं था बेविश्वास करते थे हुरियत पर, बेविश्वास करते थे अलगबादियों के पर, बेविश्वास उन लोगों पर करते थे जो पाकिस्तान का जंडा ले करके चलते थे भारत ने भारत ने आतंगबाद पर सर्जिकल स्ट्राइक किया, भारत ने एर स्ट्राइक किया, इनको भारत की सेना पर भरोसा नहीं था, उनको दुश्मन के दावों पर भरोसा था, एनके प्रभुत्य थी अध्यक्स महोद है आध दुनिया में कोई भी भारत के लिए अब सब्द बोलता है तो इन्हें उस पर तुरंत विश्वास हो जाता है तुरंत उसको कैच कर लेते हैं ऐसा मेगनेटिक पावर है कि भारत खिदाब हर चीजे वो तुरंत पकड़ लेते हैं जैसे कोई विदेसी एजनसी कहती है कि बुखमरी का सामना कर रहा कोई कई देश भारत से बहतर है ऐसा जूठी बात आएगी तो भी पकड़ लेते और हिंदुस्तान में प्रचार करना शुरू कर दे प्रेस कौन पर कोई भी ऐसी बेटुकी बातों को मिट्टी के ढेले जिसी जिसी कि मत नहीं हो ऐसी बातों को तवज्जु देना कि कॉंग्रेस की फित्रत रही है और तुरंत उसका भारत में एंप्लिफाय करना प्रचार करना पुरी को स्टिम लग जाती है कोरोना में के माहमारी आई भार देश के कोटी-कोटी-नागरी को ने भारत के वैक्सिन पर विश्वात जताया इनको भारत के सामर्त पर विश्वात नहीं है इनको भारत के लोगों पर विश्वात नहीं है लेकिन इस सदन को मैं बताना चाहता हूं इस देश का भी भारत के लोगों का कॉंग्रेस के प्रती no confidence का भाव बहुत गहरा है भारत के लोगों में कॉंग्रेस अपने गमंड से इतनी चूर हो गई है इतनी भर गई है कि उसको जमिन दिखाई तक देती रही है कॉंग्रेस को जीत दर्जे करने में अनेक दसक लग गए हैं कॉंग्रेस की आखरी बार 1962 में जीत हुई थी 61 वर्सों से कॉंग्रेस के लोग कह रहे हैं कॉंग्रेस no confidence कि तमिलाडू के लोग कह रहे हैं कॉंग्रेस पस्चिम बंगाल में उने आखरी बार जीत 1972 में मिली थी कॉंग्रेस उत्तर प्रदेश और बिहार और गुजरात कॉंग्रेस आखरी 1985 में जीती थी पिछले 38 वर्थों से वहां के लोगों ने कॉंग्रेस को कहा है त्रिपुरा में उन्हें आखरी बार 1988 में जीत मिली थी 32 वर्थों से त्रिपुरा के लोग कॉंग्रेस को कह रहे है कॉंग्रेस कॉंग्रेस को आखरी बार 1995 में जीत नसीब हुई थी यानि उनिसा में भी 28 वर्थों से कॉंग्रेस को एक ही जवाब दे रहा है उनिसा कह रहा है लोग कॉंग्रेस माने प्रदामिंति जी नागा लेंड में लिख सभा की अनुवति हो तो सभा की कारवाई इस विशे की समाप्तिक तक बढ़ाई जाती है माने सदेश्गन मैंने पहले भी आगर किया था कि नारे बाजी नहीं करेंगे आप सबने सहमती दी थी नारे बाजी निकरेंगे कि निखत गरेंगे नै उधर से करेंगे निकरेंगे दोनरों तरफ से नारे बाजी डो इससे भी नीए प्लीच आपने एक लेश्त सदेटी नारे बाजी निकरेंगे सदर में है ने करने किदर से पी इंकरेंगे बानिप permitted आधनी अद्धिक जीए नागालेंड में कॉंग्रेट की आखरी जीख 1988 में हुई थी यहां के लोग भी 25 वर्सों से कह रहे हैं कॉंग्रेट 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 बिली आंदर पदेश और पस्मंगाल में तो एक भी विदायक खाफे में नहीं है जन्ता ने कॉंग्रेस के पती बार बार नो कॉंपिनन्ट गोशित किया है आदेनी अध्यक जी मैं आज इस मोके पर आपके काम की बात बताता हूँ आपके काम की बात बताता हूँ आपकी आपकी बनाई के लिए बोल रहा हूँ आपकी भुलाई के लिए बोल रहा हूँ आप ठख जाएए आप लोग ठख जाएए मैं आपकी भुलाई के बात बताता हूँ मैं आज इस मोके पर हमारे विपष्ट के साथियों के प्रती अपनी संवेदना भी व्यक्त करना चाहता हूँ कुछी दिन पहले बैंगलोरू में आपने मिल जुलकर करीब करीब देड़ दो दसक पुराने यूपी ए का क्रिया कर्म किया है उसका अंतिम संस्कार किया है लोग तांत्रिक व्यहवार के मुताबिक मुझे तभी आपको सहानुभूती जुरू व्यक्ता करनी चाहिए थी लेकिन देरी में मेरा कसूर रही है तभी आप खुद ही एक और यूपी एक का क्रिया कर्म कर रहे थे और दूसरी और जस्नभी मना रहे थे अधिय। आ जस्न भी इस बात कर खंडहर पर नया प्लक्राश्टर लगाने का he आप जस्न मना रहे थे देल मशीन पर नया पेंट लगाने का दस्वको पुरानी खटारा गाड़ी को इलेक्टिक वहिकल दिखाने के लिए आपने इतना बड़ा मजमा लगाया था और मजेदार ये कि मजमा खत्म होने से पहले ही उसका क्रडिक लेने के लिए आप में सिर्फ फुटबल शुरू हो गई मैं हरान था कि एक गड़वंदन लेकर आप जनता के भी जाएंगे मैं विपक्ष के साथ योगों कहना चाहता हूँ आप जिसके पीछे चल रहे हो उसको तो इस देश की जबान इस देश की संशकार की समझी नहीं बची है पीड़ी दर पीड़ी ये लोग लाल मीर्च और हरी मीर्च का फरक नहीं समझ पाई लेकिन आप पैसे कई साथियों को मैं जानता हूँ आप तो आप सोग तो भारतिय मानस को जानने वाले लोग आप लोग भारत के मिजाज को पहचानने वाले लोग हैं पेश बदल कर दोखा देने की कोशिश करने वालों की हकीकत सामने आही जाती है जिने स्रम नाम का सहारा है उनी के लिए कहा गया है दूर युद्ध से भागते नाम रखा रणधीर है दूर युद्ध से भागते नाम रखा रणधीर है भाग्य चंद की आज तक भाग्य चंद की आज तक सोई है तकदीर हाग्य चंद की आज तक सोई है तकदीर आजने देख जिए इनकी मुस्वत ऐसी है कि खुद को जिंदा रखने के लिए इनको एंडी के काही सहारो लेना पड़ा है खुद को जिंदा रखने के लिए इनको एंडी काही सहारो लेना पड़ा है लेकिन आज़त के मुताबिक गमंड का जो आई है न आई वो उनको छोड़ता नहीं है और इसलिए एंडीय में दो आई पिरो दिये दो गमंड के आई पिरो दिये पहला आई 26 दलों का गमंड और दूसरा आई एक परिवार का गमंड अंडीय भी चुरा लिया कुछ बचने के लिए और इंडिया के भी टुकड़े कर दिये आई दॉट एंड दॉट दी डॉट आई डॉट एओ आई देनी अधिक जी जरा हमारे डियमके के भाई सुन ले जरा कॉंग्रेस के लुन्ड लोग भी सुन ले अग्जेक्श्मा होता है यूपी ए को लगता है कि देश के नाम का इस्तमाल करके अपनी विश्मस नेता बढ़ाई जा सकती है लेकिन कॉंग्रेस के सहयोगी जाल कॉंग्रेस के अतूट साथी कमिल नाडू सरकार में एक मंत्री दो दिन पहले ही ये कहा है कमिल नाडू सरकार के मंत्री ने कहा है इंडिया उनके लिए कोई माइने नहीं रखता इंडिया उनके लिए कोई माइने नहीं रखता उनके मुताबिक तमिल नाडू तो भारत में है ही नहीं आजणिया दग्जी आज मैं गर्व के साथ कहना चाहता हूँ तमिल नाडू वो प्रदेश है जहां हमेशा बेश बक्ती धाराय निकली है जिस राज़ नहीं हमें राजाजी दिये जिस राज़ नहीं कामराज दिये जिस राज़ नहीं में अब्दुल कलाम दिये आज उस तमिल नाडू से इस्वर्थ सुनाई दे रहे है आज़ने अज़ग जी जब के आपके अलाइंस अंदर ही अंदर ऐसे लोग हो जो अपने देश के अस्तित्व को नकारते हो तो आपकी गाड़ी कहां जा करके रुकेगी जड़ा आत्म चिंतन करने का मोका मिले और आत्मा बचा हो तो जुरूर करिएगा आधनिय अध्यक जी आधनिय अध्यक जी नाम को लेकर उनका ये चश्मा आजका नहीं है नाम को लेकर ये जुमो है ना उनका आजका नहीं है ये दसों को पुराना चुश्मा है इन्हें लगता है कि नाम बदल कर देश पर राज कर लेगे गरीब को चारो तरब उनका नाम तो नजर आता है लेकिन उनका काम कहीं नजर नहीं आता है अस्पतालों में नाम उनके हैं इलाज नहीं है सेक्षण ही सहुता है नाम लटक रहे हैं सड़कों हो पार्खों उनका नाम गरीब कलनेयान की योजनांव पर उनका नाम खेल पूरस्कारों पर उनका नाम अएरपोर्ट पर उनका नाम मुजिएम पर उनका नाम अपने नाम से योजनाय चलाई और फिर उन योजनाओं में हजारों करोड के बश्टाचार की समाज के अंतिम छोर पर खड़ा व्यक्ति काम होते देखना चाहता था ठेकिन उसे मिला क्या सिर्फ सिर्फ परिवार का नाम कोई चीज उनकी अपनी नहीं है कोई चीज उनकी अपनी नहीं है चुनाव चिन्न से लेकर विचारों तक सब कुछ कॉंग्रेस अपना होने का दावा करती है वो किसी और से लिया हुआ है आदर यादर जी अपनी कमियों को दखने के लिए चुनाव चिन्न और विचारों को भी चुरा लिया फिर भी जो बदला हुए है उसमें पार्टी का घमंड ही दिखता है ये भी दिखता है कि 2004 से वो किस तरह डिनायल के मोड में है पार्टी के संस्था पकोन एओ हुँम एक विदेशी थे जिनों ने पार्टी बनाई आप जानते हैं 1920 में भारत के स्वतंतता संग्राम को एक नई उर्जा मिली 1920 में गनाया द्वज मिला और देश्क ने उस दज को अपना लिया तो रात और रात कॉंग्रेस ने उस द्वज की तांकत देख करके उसे भी छिल लिया और प्रतीक को देखा कि ये गाड़ी चलाने के लिए ठीक रहेगा 1920 से खेल चल रहा है और उनको लगा कि तिरंगा जंड़ा देखेंगे तो लोग देखेंगे उनकी पात हो रही है ये उन्हों ने खेल किया बोटरों को भुलाने के लिए गांधी नाम भी हर बार वो भी चुरा लिया कॉंग्रेस के चुनाब चुना देखिए दो बेल गाय बचड़ा और फिर हाथ का पंज्या ये सारे उनके कारणा में उनकी हर प्रकार की मनोवृत्ति का प्रतिवीम्ब करता है उसको प्रगड करते हैं और ये साब दिखाता है कि सब कोच एक परिवार के हाथ में सब केंद्रित हो चुका है आज वजाओं आद् dropdown ची यह इंडिया घड़िया घड़ बंदन नहीं है ये इंडिया गड़ बंदन नहीं है एक गमंडिया गड़ बंदन है ये इंडिया गड़ बंदन नहीं है गमंडिया गड़ बंदन है और इसकी बारात में हर कोई दुला मनना चाहता है कि सबको प्रधान मंद्री बनना है कि आधे नियद्धे जी इस गड़ बंदने ये भी नहीं सोचा है कि किस राज्य में आपके साथ आप किसके साथ कहां पहुंचे हैं पस्चिम मंगाल में आप टीम सी और कम्यूनिस्ट कार्टि के खिलाफ है और दिल्ली में एक साथ है और अधिर्बावो 1991 अधिर्बावू 1991 पस्चिम मंगाल विजान सबागा चुनाव इनी कम्मिनिस पार्टी ने अधिर्बावू साथ क्या वहवार किया था वो आज भी रितिहास में दर्ज है ख्यार 1991 की बाद तो पुरानी है पिछले साल केरला के वाइनाड में जिन लोगों ने कॉंग्रेस के कार्या लई में तोड़ फूड की यह लोग उनके साथ दोस्ती करके बैठे हैं बाहर से तो यह अपना बाहर से तो अपना लेबल बदल सकते हैं लेकिन पुराने पापों का क्या होगा यह पाप आपको लेके डुबेंगे आप जनता जनारगन से यह पाप कैसे छिपा पाओगे आप नहीं छिपा सकते हो और इनको आज जो हालत इसे मैं कहना चाहता हूँ अभी हालत ऐसे हैं अभी हालत ऐसे हैं इसलिए हाथों में हाथ जहां हाला तो बदले फिर छुरियां पी निकलेगी आज यद्धिक जी ये गमंडिया गटबंदन देश में परिवारवाद की राजलिति को आज सबसे बड़ा प्रतिवीम है देश के स्वाधिंता से नानियों ने हमारे समिधान निर्माताओं ने हमेशा परिवारवादी राजलिति का विरोध किया था मातमा गांदी सर्दार वल्लबाई पटेल बाबा साब आम्रेर कर डॉक्टर राजेंदर प्रसाद मौलाना अजात गोपिनाज बोर्डली लोकनाएक जैप्रकास डॉक्टर लोईया आप जितले में नाम देखेंगे परिवारवाद की खुलकर आलोच राकी है क्योंकि परिवारवाद का नुक्षान देश के सामान्य नागरिक को उठाना परता है परिवार बाद सामान्य नागरिक के उसके हकों उसके अधिकारों से बंचित है इसलिए इन विबूतियों ने हमेशा इस देश पर बात जोड़ दिया था कि देश को परिवार नाम और पैसे पर आधारी व्यवस्ता से हटना ही होगा लेकिन कॉंग्रेस को हमेशा ये बात पसंद नहीं आई हादनिय अध्यक जी हमने हमेशा परिवार बात का विरोध करने वालों का हमने बराबर देखा है कि उसके प्रतिम की कैसी नफरत की भावत है कॉंग्रेस को परिवारवाद पसंद है कॉंग्रेस को दरबारवाद पसंद है जहां बड़े लोग उनकी बेटे बेटिया भी बड़े बत्बदों पर काबीज हो जो परिवार से बाहर है उनके लिए भी यही है कि जब तक आप इस मैफिल में दरबारी नहीं बनोगे तो आपका भी कोई भविश नहीं है यही उनकी कारिशा ली रही इस दरबार सिस्टम ने कई विकेट लिए कितनों का हक मारा है इन लोगों ने बाबा साब आम बेड़ कर कॉंग्रेस ने जी जान लगा कर दो बार उनको हरवाया कॉंग्रेस के लोग बाबा साब आम बेड़ करके कपनों का मजाग उड़ाते थे यह वो लोग है बाबु जग्जिविन राम उन्होंने इमर्जंसी पर सवाल उठाए तो बाबु जग्जिव बाबु को भी उन्होंने नहीं छोड़ा उनको प्रदाडित किया मुरार जिवाई देशाई चरंसिंग चंद्रसेकर जी अब कितने ही नाम लीजिए दर्बार वात के कारण देश के महान लोगों के अधिकारों को इन्होंने हमेशा हमेशा के लिए तबाह कर दिया यहां तक कि जो दर्बारी नहीं थे जो दर्बार वात से जुड़े नहीं थे उनके पॉर्ट्रेट तक पार्लामेंट में लगाने से इनको जीज़े खोटे थी 1990 में उनके पॉर्ट्रेट सेंटरल हॉल में तब लगी जब बीजेपी समर्थी गैर कॉंग्रेसी सरकार सामने आई लोईया जी लोईया जी की पॉर्ट्रेट भी संसद में तब लगी जब 1991 में गैर कॉंग्रेस सरकार बनी नेता जी की पोट्रेट 1978 में सेंटर हॉल में लगाई जब जन्ता पार्टी की सरकार थी लाल बादुर सात्री और चरल सी उनका पोट्रेट भी 1993 में गेर परिवार की सरकार में लगा सरदार प्रटेट के योगदान को भी कांग्रेस ने हमेशान नकारा सरदार साब को समर्पी विश्व की सबसे उची स्टेच्च अप उनिटी प्रतिमा बनाने का गवरों भी हमें प्राप्त हुआ हमारी सरकार में दिलनी में पीएम मूजियम बनाया सारे पुरों प्रदान मंत्रियों को सम्मान दिया PM मूझियम दाल और पार्टी से उपर उड़कर सभी प्रदान मंत्रीओν को समर्पिध है उनको ये भी नहीं पत रहाई क्योकि उनके परिवार के बाहर का कोई भी प्रदान मंत्री बना हो वो उनको मन्जूर नहीं है वो उनको स्विकार नहीं है आधनिय अधक जी आधनिय अधक जी बहुत बार कुछ बुरा बोलने की इरादे से भी जब कोशिच होती है तो कुछ ने कुछ सच भी निकल जाता है और सच बैसे अनुभाव हम सबको है कभी कभी सच निकल जाता है लंका हनुमान ने नहीं जलाई लंका हनुमान ने नहीं जलाई उनके गमंड ने जलाई और ये बिल्कुर सच है आप देखिए जनता जनारदन भी भगवान राम के रूप की है और इसलिए चार सो से चालिस होगे हनुमान ने नंका नहीं जलाई गमंड ने जलाई और इसलिए चार सो चालिस होगे आधनिय अद्यक जी तो यह है कि देश की जनता ने दो दो बार तीस साल के बार पूर्ण भाहुमत की सरकार चुगी लेकिन गरीब का बेटा यहां कैश्टा तीक अधिए और कि फ्यृक्तिन शोफिए इसलिए तुक्तिन गरीब का अधिए प्यृक्तिन अधिए बहुमत की आपको आपको जो हक था आप अपनी पारिबारिक पिड़ी मांते थे वो यहां कैसे बैठ गए यह चुबन अभी भी आपको परिशान कर रही हो आपको सोने नहीं देती हैं और देश की जनता भी आपको सोने नहीं देगी दोजार चौबीस में भी सोने नहीं देगी आदरियत देगी कभी इनके जन्म दिन पर हवाई जहाज में केक काटे जाते थे कभी इनके जन्म दिन पर हवाई जहाज में केक काटे जाते थे आज बुजावाई जहाज में गरीब के लिए बैक्सिंग जाता है ये फर्क है आदरियत देगी एक जमाना था कभी राई क्लिन के लिए कपड़े हवाई जहाज में उड़ रहा है आज आज गरीब हवाई चपल वाई हवाई जहाज में उड़ रहा है आदर देगी एक पभी छुट्टी मनाने के लिए मोज मस्ती कर ले के लिए नव सेना के युद्धपोत मंगवा लेते थे आज उसी नव सेना के जहाज दूर देशों में फसे भारतियों को अपने घर लाने के लिए गरीबों को अपने घर लाने के लिए उप्यों में आते हैं आधनियद्ध जी जो लोग आचार व्यवार चाल चरित्र से राजा बन गए हो आधनिक राजा के रुप्य हिजिन का दिमाग काम करता हो उन्हें गरीब का बेटा यहां होने से परिशानी होनी होनी है आधिर यह नामदार लोग है और यह कामदार लोग है आधनियद्ध देखिए कुछ बाते बहुत ही समय पर मुझे कहने का आउसर मिलता है बहुत सी बाते ऐसी होती है इतफाक देखिए कि कोई मैं तो ताई करके बैठता नहीं हूँ है लेकिन इतफाक देखिए देखिए करल करने यहां दिल से बात करने की बात भी कही गई उनके कि दिमाग के हाल को तो देश लंबे समय से जानता है लेकिन अब उनके दिल का भी पता चल गए और अद्धिक जी इनका मोदी प्रेम तो इत्तरा जबर्जास है जी चोबीसों घंटे सपने भी उनका मोदी आता है मोदी अगर वाचन करते समय बीच में पानी पिये तो यह कहते हैं अगर पानी भी पिया तो यह सीना ताम के गज़ा देखिये मोदी को पानी पिला दिया अगर मैं गर्मी में कड़ी धूप मैं भी जनता जनादन के दर्शन के लिए चल पड़ता हूं कभी पसीना पहुता हूं तो कहते हैं देखिये मोदी को पसीना दा दिया देखिये इनका जीने का सहारा देखिये एक गीत की पंक्ती है दूबने वाले को दूबने वाले को तिनके का सहारा ही बहुत दिल बहल जाए फकत इतना इसारा ही बहुत इतने पर भी आसमा आसमा वाला गिरादे बिजलियां कोई बतला दे जरा ये डूबता फिर क्या करे मैं कॉंग्रेस की मुसिवत समझता हूँ बरसों से एकी फेल प्रोड़क्ट उसको बार बार लॉंच करते हैं हर बार लॉंचिंग फेल हो जाती है और अब उसका नतीजा यह हुआ है मद्दाताओं के प्रती उनकी नफ्रत भी सात्वे आसमान पर पहुंच गई है उनका लॉंचिंग फेल होता है नफ्रत जंता पर करते हैं लेकिन प्यार वाले प्रचार क्या करते हैं मौबद की दुकान का प्रचार करते हैं इकोसिटिम लग पड़ती है इसलिए देश की जंता भी कह रही है यह है लूट की दुकान यह है लूट की दुकान जूट का वाजार इसमें नफ्रत है गोटाले हैं तुष्टी करण है मन काले हैं परिवारबात की आग के दसकों से देश हवाले हैं और तुम्हारी दुकान ने और तुम्हारी दुकान ने इमर्जंसी बेची है बटवारा बेचा है सीखों परत्या चार बेचा है जूट कितना सारा बेचा है इतिहास बेचा है उरी के सच के प्रमान बेचा है शर्म करो न फ्रक की दुकान बालो तुम्हें सेना का स्वाभी मान बेचा है कि आदे अद्धक जी हम तो यहां बैटे हुए काफी लोग गाउं गरीब वाली पुष्ट भूमी से हैं यहां सदन में बड़ी संख्या में लोग गाउं और छोटे कस्वों से आते हैं यहां अबोचन को को कुई व्यक्ति विदेश जाए अधिाए सा मोता टरत्य वह उस्के गीत गाता रहता है काजब भी विद्ध जाए देखकर क्या है हो साथ मताता रहता है मैं यह देखो क्या है उधे यह थे ऐसुना मैंने यह देखा वाल गाउन का वाद वक्ति जितने बेचारे ने दिल्ली मुंबे भी न देखा हो और अमेरिका जाकर आजाए यूरोप जाकर आजाए तो वह वर्रन करता रहता है जिन लोगों ने जिन लोगों ने कभी गमले में मूली नहीं उगाई जिन लोगों ने कभी गमले में मूली नहीं उगाई वो ख्योटों को देखकर हैरान होने ही होने है अध्यक जी हम आप लोग तो जो कभी जमीन पर उत्रे ही नहीं जिनों ने हमेशा गाड़ी का चिसा डाउन करके दूसरों की गरीबी देखी हैं उन्हें सब हैरान करने वाला लग रहा है जब ऐसे लोग भारत की स्थिती का वर्णन करते हैं तो यह बूल जाते हैं कि भारत में 50 साल तक उनके परिवार ने राज किया था एक प्रकार से जब भारत के इस रुप का वर्णन करते हैं तब वो अपने पुरवजों की विफलताओं का जिक्र करते हैं यह इतियाद का बाहा है और इनकी दाल गलने वाली नहीं है इसलिए नई नई दुकाने खोड़ करके बैठ जाते हैं हादर्णिय तक जी आदर्णिय तक जी इन लोगों को पता है कि इनकी नई दुकान पर भी कुछ दिनों में ताला लग जाएगा और आज इस चर्चा के बीच देश के लोगों को मैं बड़ी गंभीरता के साथ इस गमंडिया गड़बंदन की आर्थिक नीती से भी सावधान करना चाहता हूं यह देश में यह गमंडिया गड़बंदन ऐसी अर्थ वबस्ता चाहता है जिससे देश कमजोर हो और उसका सामर्थ बढ़न पाए हम अपने आसपास के देशों में देखते हैं जिन आर्थि नीतियों को लेकर के कॉंग्रेस के और सुथ साथी आगे बढ़ना चाहते हैं जिस प्रकार से खजाने से पैसे लुटा कर बूट पाने का खेल खेल रहे हमारे आसपास के देश के भाला देख लीजिए दुनिया के उन देशों की स्थिति देख लीजिए और मैं देश को कहना चाहता हूं इन से सुधरने की मुझे कोई अपेक्शा नहीं है वो जनता इनको सुधार देगी आदर्णी जी इस प्रकार की चीजों का दुस्पर्लाम हमारे देश पर भी हो रहा है हमारे राज्यों पर भी हो रहा है चुनाव जीतने के लिए अनाप सनाप वाइदों के खारां अब इन राज्यों में जनता के उपर नहीं नहीं देंट डाले जा रहे है और विकास के प्रोजेक्स बंद करने की गोश्रा की जा रही ये विदिवत रुप से गोश्रा की जा रही है आदेनिय देख जी एक गमंडिया गरबंदन की जो आर्थिक नीती है उस आर्थिक नीतियों का मैं परणाम साब देख रहा हूँ और इसलिए मैं देश वाजियों को चेतावनी देश वाजियों को सत्य समझाना चाहता हूँ ये लोग एक गमन्या गर्वंदान ये लोग भारत के दिवालिया होने की गारंटी है ये एकोनोमी को डुबाने की ये डबल लिजिट महंगाई की ये पालीसी पैरालिसीज की ये अस्थिर्ता की ये करप्षन की ये तुष्ठी करण की ये परिवारवाद की ये परिवारवाद की ये भारी बेरोजगारी की ये आतंक और हिंसा की ये भारत को दो सतादली पीछे पहुंचाने की गारंटी है ये कभी भारत को तोप फ्री अर्थववस्ता बनाने की गारंटी नहीं दे सकते ये मोधी देश को गारंटी देता है कि मेरे तीसरे कारकाल में में हिंदुस्तान को तौप फ्री की तौप फ्री की पोजिशन में लाके रहूँगा ये मेरा देश को गारंटी है ये कभी भी देश को विक्षिद बनाने का सोच भी नहीं सकते है उद्धिशा में ये लोग कुछ कर भी नहीं सकते है अदरी अद्गी आधनिये लोक तंत्र में जिनका फरोसा नहीं होता है वो सुनाने के लिए तो पैयार होते हैं लेकिन सुनने का धैर्य नहीं होता है अब सब्द बोलो भाग जाओ कूडा कचड़ा फ्हेंको भाग जाओ जूट फ्हलाओ भाग जाओ यही जिनका खेल है यह देश इनसे अपेक्षा जादा नहीं कर सकता है अगर इन्होंने ग्राम बंत्री जी की मनीपूर की चर्चा पर सहमती दिखाई होती तो अकेले मनीपूर विशे पर विस्तार से चर्चा हो सकती थी हर पहलू पर चर्चा हो सकती थी और उनको भी बहुत कुछ कहने का मोका मिल सकता था लेकिन उनको चर्चा में रस नहीं तो कल अमीद भाई ने विस्तार से इस विशाई की चीज़े जब रखी तो देश को भी आश्यरे हुआ है कि लोग इतना जूट फैला सकते हैं ऐसे ऐसे पांप करके गए हैं लोग और उन्हाने आज जब अविश्वास का प्रस्थाव लाए और अविश्वास में सारे विश्वास है पर वो बोले तो ट्रेजरी बेंच का विदाईत वो बनता है कि देश के विश्वास को प्रगट करें देश के विश्वास को नई ताकत दें देश के प्रतिय विश्वास करने वालों के लिए करारा जवाब दें यह हमारा विदाई तो बनता है हमने कहा था अकले मणिपूर के लिए आओ चर्टा करो ग्राह मंत्री जी ने चिठ्छे लिए करके कहा था उनके विबाग से जुड़ा विश्य था लेकिन साहत नहीं था इरादा नहीं था और पेट में पाप था दर्द पेट में हो रहा था और फोड रहे थे सार इसका यह परणाम था आदन्य दग्जी मनिपूर की स्थिती पर देश के ग्रमत्री सिर्मान अमिज शाह ने कल दो घंटे तक विस्तार चे और बड़े धैरिय से जरती भर भी राज लीती के बिना सारे विशय को विस्तार से समझाया सरकार की और देश की चिंता को यही खेल किये यही श्थिता किया यही खेल किये यही श्थिता किया हो जाए कि कल वैसे विस्तार से अमिज भै ने बताया है मनिपूर में अदालत का एक हैसला आया अब अदालतों में क्या हो रहा है वह हम जानते हैं और उसके पक्ष्विपक्ष में जो परिस्तित्या बनी है हिंसा का दौर शुरू हो गए और उसमें बहुत परिवारों को मुश्किल हुए अनेक दोने अपने स्वजन भी खोई महिलाओं के सांथ गंबीर अपरात हुआ है और यह अपरात अक्षम में है और दोश्यों को कड़ी से कड़ी सजा दिलवाने के लिए केंद्र सरकार राज्य सरकार मिल करके भरपूर प्रयास कर रही है और में देश के सभी नागरुकों को आस्वस्त करना चाहता हूं कि जिस प्रकार चे प्रयास चल रहे हैं निकट भविश में सांती का सुरत जुरूर हुगेगा बनिपूर फिर एक बार नए आत्मी स्वास के साथ आगे पड़ेगा मैं बनिपूर के लोगों से भी आगरपूर को कहना चाहता हूं वहां की माताओं बेहनों बेटियों से कहना चाहता हूं देश आपके साथ है हम सब मिलकर के कोई या हो या न हो हम सब मिलकर के इस चनोती का समाधा निका लेंगे वहां फिर से सांती की स्थापना होगी मैं मनिपूर के लोगों को विश्वात दिलाता हूं कि मनिपूर फिर विकास के रहा पर तेज गरती से आगे बढ़े उसमें कोई प्रयांसों में कोर कसर नहीं रहेंगी कि अधर ने अध्यश्मा होता है कि यहां सदन में कि मां भारती के बारे में जो कहा रहा है कि उसने हर भारती की भावना को गहरी ठेश पहुंचाई है कि अध्यश्मा पता नहीं मिजए क्या हो गया है सब्सक्ता के बिना ऐसा हाल किसे का हो जाता है कि सब्सक्ता सुख के बिना जी नहीं सकते हैं और क्या भाशा बोल रहे है आदेनिय अदेग जी बताने क्यों कुछ लोगों को भारत मा की मुर्तियों की कामना करते ने जरा रहे है इससे बड़ा दुर्वागी क्या है यह वो लोग है जो कभी लोग तंद्र की हत्या की बात करते हैं कभी सम्विधान की हत्या की बात करते हैं दरसल जो इनके मन में है वही उनके कृतित्व में सामने आ जाता है मैं हरान हूँ और यह बोलने मले कौन लोग है क्या यह देश भूल गया है यह 14 अगस्त विभाजन विभी शिकार पीड़ा दायक दिवस आज भी हमारे सामने उन चीफ को लेकर के उन दर्द को लेकर क्या आता है यह वह लोग जिन्होंने मा भारती के तीन तीन टुकड़े कर दिये जब माभारती की गुलामी की जंजिरों से मुक्त करना था जब मा भारती की जंजिरों को तोड़ना था बेढ़ियों को काट ना था तब इन लोगों ने माभारती की बुझाए कार दी माँ भारती के तिन तिन टुकड़े कर दिये और ये लोग किस मुझ से अथा बोलने की हिंबत करते हैं अधिनियत जी ये वो लोग है जिस वंदे मातनम गीत ने देश के लिए मन मिटने की प्रेणा दे थी हिंदुस्तान के हर कौने में बंदे मात्रम चेतना का स्वर बन गया था तुस्ती करण की राजनिति के चलते उन्होंने मा भारती के हिं टुकड़े किये तना नहीं बंदे मात्रम गीत के भी टुकड़े कर दिये लोग ये वो लोग है मानिय अधिगी जो भारत तेरे टुकडे होंगे ये गैंग ये नाराव लगाने वाले लोग इनको बढ़ावा देने के लिए उनका प्रोथान करने के लिए पहुंच जाते हैं भारत तेरे टुकडे होगे, उनको बढ़ावा दे रहे हैं, यह उन लोगों की मदद कर रहे हैं, जो ही कहते हैं, कि सिलीगुडी के पांच जो छोटा सा नौर्थिस को जोडने वाला कोरिडोर है, उसको काड़ दे, तो बिलकुर नौर्थिस आलफ हो जाएगा, यह सपना दे जहां भी हो जड़ा मेरा सवाल अगल बगल में बैठे हुए को जवाब दे, जो बाहर गए ने, उनको जड़ा पूछे, एक कच्छ तिभू क्या है, कोई पूछे इनको कच्छ तिभू क्या है, इतनी बड़ी बाते करते हैं, आज मैं बताना चाहरा हूं, यह कच्छ तिभ हैं, और यह DM के वाले, उनकी सरकार, उनकी मुख्यमंत्री, मुझे चिठी लिखते हैं, अभी भी लिखते हैं, और कहते हैं, मोधी जी, कच्छ तिभू वापिश ले आईए, एक कच्छ तिभू है क्या है, किस ने किया, तमिल नाडु से आगे स्री लंका के पहले, एक पू, किस ने किसी दूसरे देश को दे दिया था, कब दिया था, कहा गई चे, क्या ये भारत माता नहीं थी वहाँ, क्या वो मा भारती का अंग नहीं का, और इसको भी आपने तोड़ा, कौन था उसमाएं, स्रीमत हिंद्रा गांधी के नेत्रुत्मागर हुआ था, कॉंग्रेस का इतिहास, मा भारती को छिन भीन्ने करने का रहा हुआ है, आधर नियों देख जी, और कॉंग्रेस का मा भारती के प्रती प्रेम का रहा है, भारत के वास्चियों के प्रती प्रेम क्या रहा है, एक सच्चाई बड़े दुख के साथ मैं सदन के सामने रखना चाहता हूँ ये पिड़ा वो नहीं समझ पाएंगे मैं दाव और तिसके चप्पे चप्पे पर घुमा हूँ अवेक्ती होगी और राजरीती में कुछ नहीं सा तब भी मने पैर वहां गिस्ता साथ है मेरा एक एमोशनल एटेज्मेंट है उस छेतर के पति इनको अंदाज नहीं है मानिय अद्धिक जी मैं तीन प्रसंग आपके सामने रखना चाहता हूँ सदन्क सर्थ और बड़े दर्द के साथ कहना चाहता हूँ देश्वासी भी सुन रहे हैं पहली गटना पांच मार्ट 1966 पांच मार्ट 1966 इस दिन कॉंग्रेस ने मिजोरम में आज सहाएं नागरिकों पर अपनी वायू सेना के माद्यम से हमला करवाया था और बड़ा गंबीर विवाद हुआ था कॉंग्रेस वाले जवाब दे क्या वो किसी दूसरे देश की वायू सेना थी क्या क्या मिजोरम के लोग मेरे देश के नागरिक नहीं देख्या क्या उनकी सुरक्षा ये भारत सरकार की दिम्मेबारी ठीक नहीं थी पांच मार्ट 1966 बायु सेना से हमला करवाया गया निर्दोस्त नागरी को पर हमला करवाया गया और मानियत देख जी आज भी मिजोरम में पांच मार्ज को आज भी पूरा मिजोरम शोक मनाता है उस दर्द को मिजोरम भूलनी पा रहा है कभी उन्होंने महरम लगाने की कोशिस नहीं किए घाउ भरने का प्रयाश तक नहीं किया है कभी उनको इसका दुख नहीं हुआ है और कॉंग्रेस ने इस सज को देश के सामने छिपाया है दोस्तों ये सत्य देश से उन्होंने छिपाया है क्या अपने ही देश में वायुसेना से हमला करवाना कौन था उसमाएं इंद्रा गांधी अकाल तक्त पर हमला हुआ है तो अजबी भी हमारी स्मृति में है उनको मिजुरम में उसके पहले यादत लग गई थी और इसलिए अकाल तक्त पर हमला कर दे तक वो पहुचे थी आधनियव देश में और यहां में उपदेश दे रहे हैं आधनियव देख जी नौर्स इसमैं वहां के लोगों के विस्वास की जोने हत्या किया है वो घाव किसे ने किसी समस्या के रूप में भर करके आते हैं उन्हीं के कार्णा में है अधर लिग दी मैं दूसरी घटना के बड़न करना चाहता हूं और वो घटना है 1962 1962 का वो खौपनाक रेडियो प्रसारण आज भी शूल की तरह दौसरी के लोगों को चूप रहा है पंडित नेरु ने 1962 में जब देश के उपर चाहिना का हमला चल रहा था देश के हर कोने में लोग अपनी रक्षा के लिए भारत से अपिक्षा करके बैटे थे उनको कोई मदज मिलेगी उनकी जान माल की रक्षा होगी देश बच जाएगा लोग अपने हाद दनों से लड़ाई लेंडे के लिए मादान में उतरे हुए थे ऐसी विकट घड़ी में दिल्ली के शासन पर बैटे हुए और उस समय पर एक मातर जो नेता हुआ करते थे पंडित नहरू ने रेडियो पर क्या कहा था उन्होंने कहा था माई हाट माई हाट गोज आउट दुट पीपल अब आसां यह हाल करके रखा था उन्होंने वो प्रशारा आज भी असम के लोगों के लिए एक नस्तर की तरह चूपता रहता है और किस प्रकार थे उस समय है नहरू जी ने उन्हें अपने भाग्ये पर छोड़ जीने के लिए मजबूर कर दिया था यह हमसे हिसाब मांग रहे हैं हादर नियदक जी यहाँ चले गए लोहियाबादी यह उन्दुकों में भी सुनाना चाहता था जो लोग अपने आपको लोहियाब जी का बारिश कहते हैं और जो कल सदन में बड़े उचल उचल करके बोल रहे था हाथ लंबे चौड़े करनी के कोशिज कर रहे था लोहियाब जी ने नेरू जी पर गंबीर आरोप लगाया था और लोहियाब जी ने कहां था अर वारोप था कि जान बुझकर नेरू जी नौर्थ इसका विकास नहीं कर रहे जान बुझकर के नहीं कर रहे था और लोहियाब जी के शब्दत है यह कितनी लापर्वाई वाली और कितनी खतरनाक बात है 30,000 स्क्वेर मिल्क से बड़े चेत्र को एक कोल्ड स्टोरेज में बंद करके उसे हर तरह के विकास से बंचित कर दिया गया है ये लोहिया जिने नहरु पर आरोप लगाया था कि नौर्दिश के लिए तुम्हारा रवया क्या है ये कहा था नौर्दिश के लोगों के रुदय को उनकी भावनाओं को आपने कभी समझने की कोशिस ने किये मेरे मंत्री परिशत के चार सो मंत्री रात्री निवास करके और अखेले स्ट्रेट हेड़कॉर्टर पर नहीं है डिस्ट्रिक के हेड़कॉर्टर और मैं स्वाइं पचास बार गया ये आकड़ा नहीं है सिरफ ये साधना है ये नौर्धिस जेप्रती समर्पन है आधनी और कॉंग्रेस का हर कामकाच राजनीति और चुनाव और सरकार के आसपासी गुंता रहता है जहां ज्यादा सीटे मिलती हो तो राजनीति के अपनी खीचरी पकती है तो वहां तो मजबुरन शाहिक कुछ कर लेते हैं, लेकिन नौर्ध निस्ट में लेकिन नौर्ध नौर्ध निस्ट में देश सुन रहा है . नौर्ध नीस्ट में नौर्थ इसमें उनकी कोशित रही कि जहां पर एकका दुक्ता सीखे होती थी वो इलाके उनके लिए स्विकार्य नहीं थे वो इलाके उनको मंजूर नहीं थे उनकी तरब उनका ध्यान नहीं था उनको देश के नागरी के रिते में उनकी कोई सम्वेजरा रही थी आज एंडिया देख जी और इसलिए जहां एकका दुक्ता सीटे हुआ करती थी उसके पती सौतेला व्यावार कि यह कॉंग्रेस के डीने में रहा है पिछले कई वर्षों का इतिहाद देख लीजिए नौर्थ इसमें उनका ये रवया था लेकिन अद्धिक जी मैं पिछले नौ साल के मेरे प्रयासों से कहता हूं कि हमारे लिए नौर्थ इस हमारे जीगर का टुकड़ा आज मनिपूर के समस्याओं को ऐसे प्रस्तूत किये जा रहा है जैसे बीते कुछ समय में ही वहां ये परिस्तिती प्यादा कुई तो अमीद भे ने विस्तार से बताया है समस्या क्या है कैसे हुआ है लेकिन मैं आज मेरी गंबीरता से कहना चाहता हूं नौर्थ इसकी इन समस्याओं की कोई जन्यनी है तो जन्यनी एक मात्र कॉंग्रेस नौर्थ इसके लोग इसके लिए जिम्मेवार नहीं है इनकी ये राजनीती जिम्मेवार है अंगिलत बलिदान देने वाला मनिकूर्थ कॉंग्रेस के शाषन में ऐसा महान हमारा भूबाग अलगाव की आग में बली चड़ गया था अखिर क्यों आदेनिय देख जी आप सबको भी में याद दिलाना चाहता हूं साथी यहां मेरे जो 39 इसके भाईयों को हर चीज का पता है जब मनिपूर में वो एक समय था हर व्यवस्ता उग्रवादी संगधनों की मर्जी से चलती थी वो कहे वो होता था और उस समय सरकार किस थी मनिपूर में किसकी सरकार थी जब सरकारी दप्परों में मात्मा गांधी की फोटू नहीं लगाने दी जाती थी तब सरकार किसकी थी जब मोईरांग में आजाध हिन फोच के संग्रालाए पर नेता जी सुवाच चंद्र बोच की प्रतिमा पर बंप्यका गया तम मनिपूर में सरकार किसकी थी तम मनिपूर में सरकार किसकी थी जब मनिपूर में स्कूलों में राष्ट्र गान नहीं होने देंगे ये निर्णे किये जाते थे तम मनिपूर में सरकार किसकी थी जब हभिमान एक अभियान चला था अभियान चला करके लाइब्रेरी में रखी गई कितामों को जलाने का ये देश का अमुल्य ज्ञान की विरासत को जलाते समझ सरकार किसकी थी जब बनिपूर में मंदिर की घंटी शाम को चार बेजे बंद हो जाती थी ताले लग जाते थे पूजार चन करना बड़ा मुश्किल हो जाता था सेना का पहरा लगाना पड़ता था तम मनिपूर में सरकार किस की थी जब इमफाल के इश्कौन मंदिर पर बं फैंकर सद्धालूओं की जान ले ले ली गई थी तब मनिपूर में सरकार किस की थी जब अपसर हाल देखिए आईएस आईपियस अपसर उनको अगर वहां पर काम करना है तो उनके तनखा का एक हिस्सा उनको इन उग्रवादी लोको को देना पड़ता था तब जाकर कर वह रह पाते थे तब सरकार किस्की थी आधिन यतिक इनकी पीड़ा सिलेक्टिव इनकी संबेदना हि सिलेक्टिव है इनका सब बाठीत राज निती से शुरू होती है और राज निती से आगे बढ़ती है वे राजनीती के दाइरे से बारत से न मानवता के लिए सोच सकते हैं, न देश के लिए सोच सकते हैं, न ही देश की इन कठिनाईयों के लिए सोच सकते हैं, उनको सिरफ राजनीती के सिवा कुछ सुच्ता नहीं है खादिनेतक जी बनीपूर में जो सरकार है वो पिछले शे साल से इन समस्याओं का समाधान दूनने के लिए लगातार कोशिश सबर्पित भाउस से कोशिश कर रहे हैं बंद और ब्लोकेड का जवाना कोई भूल नहीं सकता है बनिपूर में आए जिन बंद और ब्लोकेड होता था वो आज बीते दिन की बात हो चुकी है शांती स्थापना के लिए हर एक को साथ लेकर चलने के लिए एक विश्वात जगाने का प्रयाथ दिरंतर हो रहा है आगे भी होगा और जितना ज़्यादा हम राजनीती को दूर रखेंगे उतनी शांती निकट टाएगी कि में देश वास्चों को विश्वात दिलाने चाहता हूँ हदर निर्तक जी हमारे लिए नौर्थ इस्ट आज भले हमें दूर लगता हूँ लेकिन जिस प्रकार से साउथ इस देश्या का विकास हो रहा है जिस प्रकार से आश्यान देशों में का महत्व बट रहा है वो दिन दूर नहीं होगा हमारे इस्ट की प्रगतिक के साथ साथ नौर्थ इस वैश्विक दूर्ष्टी से सेंटर पॉइंट बनने वाला है और म मैं पूरी ताकत से आज 39 की प्रगति के लिए रहा हूँ, बोड के लिए नहीं कर रहा हूँ, मुझे मानू है कि करवट लेता हुआ विश्व की नई समुरचना किस प्रकार से साथ इस देश्या और आश्यान कंट्री के इंदर प्रभाव पैदा करने वाली है, और तम 39 का क्य हो जलाली गवरवगान फिर से कैसे शुरू होने वाला है, को मैं देख सकता हूँ, और इसलिए मैं लगा हूँ, अर इसलिए हमारी सरकार ने नौर्थ इसके विकास को पहली प्राक्टिक्ता दी है, पिछले नौ वर्षों में लाखो करोड रुपी हैं, नौर्थ इसके इं आज आधुनिक हाइवे, आधुनिक रेलवे, आधुनिक नए एरपोर्ट ये नौर्थ इसकी पहचान बन दे हैं, आज पहली बार अगर तला रेल कनेक्टिविटी से जुड़ा है, पहली बार मनिपूर में गुड्स ट्रेन पहुंची है, पहली बार नौर्थ इसमें दे भार जैसे आधुने क्रेंग चली है, पहली बार अनौरा चल प्रदेश में ग्रीन फिल एरपोर्ट बना है, पहली बार अनौरा चल में सिक्किम जैसे राज एर कनेक्टिविटी से जुड़ा है, पहली बार वाटर वेज के जरिये पुरुवत्तर इंटरनेशनल ज़नके से सवस्ता खुल रहे, पहली बार केंद्रीय मंती मंडल में नौर्दिश के इतनी भागी दारी बढ़ी है, पहली बार नागा लेंड से एक महिला शांसा राज सभा में पहली बार इतनी बड़ी संगय में नौर्दिश के लोगों को पद्मपुरुषकार से सम्मान किया रहा है पहली बार पुरोत्तर से लसिज भर्भुकन जैसे नायक की जाकी गंदकत्र जुरस में शामिल हुई है पहली बार मनिपुर में रानी गडिल्णू के नाम पर पुरोत्तर का पहला ट्राइबल फिडम फाइटर मुजम बना है आधनिय देग जी हम जब सब का साथ सबकाविकास कहते हैं यह हमारे लिए नारा नहीं है यह अमरे शब्न है यह अर्टिकल ऐसे हमारे एक commitment है और हम देश के लिए निकले हुए लोग है हमने तो कभी जीमन में सोचा ही नहीं था कि कभी ऐसी जगा पर आर करके बैठने का सोभागी मिलेगा लिगने देश की जनता की खुपा है कि उसने हमें अवसर दिया है तो मैं देश की जनता को विश्वाद दिलाता शरी का कंकं समय का पलपल सिर्व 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 देश वाच्व के लिए तो मैं अपने विपक्ष के साथ हूं कि एक बात के लिए आज तारीप करना चाहता हूं क्योंकि वैसे तो वो सदन के नेता को नेता मानने को तयार नहीं है मेरे किसी बाशन को उन्होंने होने ले गिया है लेकिन मैं मुझे में धैरिय भी है सहन सक्ति भी है और जेल भी लेता हूं और वो धग भी जाते हैं लेकिन एक बात के लिए मैं तारीक है सदन के नेता के नाते मैंने 2018 में उनको काम दिया था कि 2023 में आप अब इस वात प्रसाव लेगा और मेरी बात मानी उन्होंने लेकिन मुझे दूख इस बात का है कि 18 के बात 23 में पांच साल मिले थोड़ा अच्छा करते हैं अच्छे डंग से करते हैं लेकिन तायारी बिलकुर है कोई इनोवेशन नहीं था कोई क्रियेटिविटी नहीं थे नमुद्दे खोष बार रहे थे अधानिये देशक में इन्नों ने भॉत निराज किया है राज़ कि अचलिये कोई बात नहीं दोजार अथाइस में मैं फिर चर्मों का देगा लेकिन मैं इस बार उनसे आग्रे क करता हूं कि जब अठाइस में आप अविश्वास प्रस्था लेकर करके आए हमारी सरकार के खिलाफ थोड़ी तैयारी करके आए कि मिल्दे ढूंड करके आए ऐसे क्या गिसी पीटी बाते लेकर कि गुमते रहे तो और देशकी जनता को थोड़ा विश्वास इतना मेरे से क कि चलो भई आप विपस्टिय भी योग्य हो इतना तो करो आपने वो योग्य तभी खोदी है मैं आशा करता हूं कि वोड़ा थोड़ा हमबर करेंगे तू तू मेमे और चिलाना चिखना नारे बाजी करना उसके लिए तो दस नोग मिल जाएंगे उनको लेकिन थोड़ा द राजनीती अपनी जगाते हैं साउसत यह दल के लिए प्लेटफॉर्म नहीं है साउसत के देश के लिए सम्मान्य सर्वोच संस्तान और इसलिए सांसतों के लिए भी इसके प्रती गंभीरता होना बहुत जरूरी है देश इतने संसाधन लगा रहा है देश के गरीब के हग का यहां खर्च किया जाता है यहां का पलपल का उप्योग देश के लिए होना चाहिए लिकिन यह घंभीरता विपक्ष के पास नजर नहीं आ रहे है इसलिए अधिक जी यह राजनीती ऐसी तो नहीं हो सकते चलो खाली है तेरा संसत घूमाते है इसलि ला यह चलो संसत घूमाते भावना से राजनीती तो चल सकती है देश नहीं चल सकता है यहां देश चलाने के लिए हमें काम दिया और इसलिए उफ जिम्मेवारी को अगर पुरा नहीं करते हैं तो हम जनता जनागन का अपने मत्ताताओं का विश्वास गात करते हैं और इन देख जी मेरा इस देश की जनता पर अतुट विश्वास अपार विश्वास और मैं अधिक जी विश्वास से कहता हूं कि हमारे देश के लोग एक प्रकार से अखंड विश्वासी लोग हैं प्यादि गुलामिक कालखन में भी उनके भीतर के विश्वास को कभी उन्होंने हिलने नहीं दिया था यह अखंड विश्वासी समाज है अखंड चैतन्य से भरा हुआ सवाज है कि ये संकल्प के लिए समर्पन करने की परंपरा को लेकर चलने वाला समाज है कि वेम राष्टांग भूता हां कहे करके देश के लिए उसी सम्मेदना के साथ काम करने वाला इस समाज है और इसलिए मानियत देख जी यह ठीक है जुलामी के कालखन है हम पर बहुत अमले बहुत कुछ जेलना पुड़ा हमें लिकिन हमारे देश के विरों ने हमारे देश के महापुरुचों ने हमारे देश के चिंता को ने हमारे देश के सामाने नागरिक ने विश्वास कि उस लव को लोग को कभी बूजने नहीं दिया जी कभी भी वो लोग कभी बूजी नहीं जी और जब लोग बूजी नहीं तो उस प्रकास पुंज की साहे में आज लोग हम उस आनंद को ले रहे हैं अधनिया जग जी कि बिते नव वर्षों में देश के सामान में का मानवी का विश्वास नई बुलंडियों को छू रहा है नए अर्मानों सों को छू रहा है मेरे देश के नव जवान विश्व की बराबरी करने के सपने देखने लगे अर्शे बड़ा सोभग्य क्या हो सकता है हर भारतिय विश्वास से भरा हुआ है अधनिया देख जी आज का भारत नदबाओं में आता है नदबाओं को मानता है आज का भारत न जुपता है आज का भारत न खरता है आज का भारत न रुपता है तो सम्रुद्ध विरासत बिश्वास लेकर के संकल्प लेकर के चलिए और यही कारण है जब देश का सामान ने मानवी देश पर स्पार्ट में जंद्र करने लगना है तो दुनिया को भी हिंदुना पर विश्वाथ करने के लिए हैँ आज डूनीया का विश्वाथ भारत के प्रति बना उसका एक कानण भारत के लोगों का खुद पर विस्वास बड़ा यह सामर्थ हैं कृपा करके इस विस्वास को तोड़ने की कोशिश मत किजिए मोका आया है देश को आगे ले जाने का समझ नहीं सकतो तो चूप रहो इंतिजार करो लेकिन देश के विश्वास को विश्वास गार्थ करकर के तोड़ने की कोशिश मत करो हादर नियर्तिक जी बीते वर्षों में विक्सीद भारत के एक मजबूत नीव रखने में हम सपन हुई है और सपना लिया है 2047 जब देश आजादी के 100 वर्ष मनाएगा आजादी के 55 वर्ष पूर्ण होते पहीं अमरितकाल शुरू हुआ है और अमरितकाल के प्रारंबिक वर्षों में है तब इस विश्वास के साथ मैं कहता हूँ जो नीव बजबूती के साथ आगे बढ़े है उस नीव की ताकत है कि 2047 में हिंदुस्तान बिख्सित हिंदुस्तान होगा भारत बिख्सित भारत होगा जाथियों और यह देश वाच्यों के परिश्रम से होगा देश वाच्यों के विश्वात से होगा देश वाच्यों के संकल्प से होगा देश वाच्यों के सामुहिक शक्ति के दोगा देश वाच्यों की अखंड एक नाच के पुर्शार्थ में होगे वाला है कि मेरा विश्वात कि आगे अद्धक जी कि हो सकता है यहां जो बोला जाता है वो रेकोर्ड के लिए तो शब्द चले आएंगे लेकिन इतिहास हमारे कर्मों को देखने वाला है जिन कर्मों से एक समरुद्ध भारत का सपना साकार करने के लिए मजबूत नीव का कालखंड रहा है उस रुप में देखा जाएगा इस विश्वास के साथ आधन यतिक जी अज सदन के सामने मैं कुछ बाते सपर्षता पुर्व करने के लिए आया था और मैंने बहुत मन पर संयम रख करके उनकी हर अपशब्दों को हसते हुए अपनी मन को खराम न करते हुए एक सोचानिस करोर देश्वास्यों को उनके सपनों और संकल्पों को अपनी नजर के सामने रख करते मैं चल रहा हूँ और मैं संधन के साथ यों से आगडर करूँ आप समझ के पहाएं साथ मिलक्पर के चाहँ इस देश मैं मणिपूर से भी घंबिरसमस्याय है पहले भी आगी है लेकिन हमने मिलकर के रास्ते निकाले हैं। आओ मिलकर के चले, मनिपूर के लोगों को विश्वात दे करके चले, राजनीती के खेल करने के लिए मनिपूर की भूमी का कम सकंद दुरुप्योग न करें। वहाँ जो हुआ है वह दुखपूर ना है। लेकिन उस दर्द को समझ करके, दर्द की दवाई बन करके काम करें, यही हमारा रास्ता होना चाहिए। अगर जग जी इस चर्था में बहुत सम्रुद्य चर्था इस चर्था हुई है। एक-एक डेड़ेड़ घंटा विस्तार से सरकार के काम का हिसाथ देने का हमें उसर मिला है। और मैं अगर यह प्रस्ताव ना आया होता है, तो शायद हमें भी इतना कुछ कहने का मोका न मिलता। तो फिर एक बार प्रस्ताव लाने वालों का तो मैं आप हार वेक्टा करता हूँ, लेकिन ये प्रस्ताव देश के विश्वाद गात का प्रस्ताव है, ये देश की जनता अस्विकार करें ऐसा प्रस्ताव है, और इसके साथ मैं फिर एक बार आदरिय अद्धिक जी आपका र